ओम सभी को सादर नमस्ते। अभी दो दिन पूर्व ही एक बहन ने अपनी एक गंभीर समस्या के विषय में मुझे इंस्टाग्राम पर अवगत कराया। कह रही हैं कि मैंने बचपन में अपने घर में अपने कमरे में एक ऐसी घटना देखी जिससे मैं इतनी पीड़ित हो गई हूँ कि आज तक वो मेरे दिमाग से नहीं निकल रहा है और वो घटना एक बार नहीं हो रही है, बार बार मेरे साथ घटती है। तो मैंने पूछा कि क्या है, तो वे बता रही हैं कि मैं तीसरी कक्षा में या दूसरी ऐसी कुछ थी कि मैं दूसरी तीसरी कक्षा में पढ़ती थी, तब मैंने अपने बिस्तर पर अपने माता-पिता को संभोग करते हुए देखा। तो उनको देख करके मुझे बहुत बुरा लगा और मैं तब से घृणा कर रही हूँ। माता-पिता को देखते ही, उनका चेहरा देखते ही मुझे बहुत बुरा लगता है। अब ये किसी के भी साथ ऐसा होगा तो उसे बुरा लगेगा। आप भी अपने माता-पिता को ये सब करते देखेंगे तो उनसे घृणा हो जाएगी। पता है कि हम उसी से पैदा हुए हैं, लेकिन वो आंखों के सामने होगा तो बहुत गलत होता है। अब वो कह रही है कि मेरे साथ ऐसा हुआ, उससे घृणा हो गई और ये घटना बार-बार घटती है। तो मैंने कहा कब बचपन में हुआ होगा? वो कह रही बचपन में भी हुआ और अभी भी होता है। मैंने कहा अभी आपने कब देखा? तो कह रही हैं अभी पिछले सप्ताह ही ये हुआ है। मैंने कहा माँ को नहीं समझाया? तो कह रहे मैं माँ को समझाती हूँ, माँ मानती नहीं, कहती है कि ऐसा करवाना चाहती हो क्या, वो मेरे को छोड़ के चले जाएं, मतलब उनका जो भी व्यक्तिगत संबंध खराब ना हो जाए, और वो बच्ची को ही समझा देती हैं। पिताजी से बात नहीं कर पाती, कौन लड़की करेगी अपने पिताजी से बात, या कोई लड़का भी हो तो वो अपनी माँ से या पिता से क्या बात करेगा। तो ये स्थिति हो रही है। तो वो कह रही उनको देखते ही घृणा होती है। और बचपन में तो घृणा ही होती थी, वही एक समस्या थी। अभी मेरी आयु 18 वर्ष हो गई है, अभी मैं बीएससी कर रही हूँ। अभी वो सब देखती हूँ तो केवल घृणा ही नहीं, उसके साथ मेरे अंदर काम का भाव भी जागृत होता है। होगा ही, बिल्कुल होगा। कई सारे ग्रंथों में ये देखने को मिलता है। वहाँ पर तो ऐसा उल्लेख मिलता है कि आप किसी मनुष्य को तो छोड़ दीजिए, आपको किसी पक्षी को भी नहीं देखना है संसर्ग करते हुए, रतिक्रिया करते हुए। यदि आप उनको भी देख लेंगे तो आपके अंदर ऐसा भाव जागृत होगा और, और आपका पतन हो जाएगा। सौभरी मुनि की आपने कहानी सुनी होगी, उनके भी साथ ऐसा ही हुआ था। मछली को देख लिया था संसर्ग करते हुए और उसके बाद में उनकी पूरी घटना आप पढ़ लेना गूगल पर। तो अच्छे अच्छे लोगों की हालत खराब हो जाती है। अब वो कह रही मुझे समाधान, तो अब इसमें मन को रोकने का क्या समाधान है? अच्छे से अच्छे महात्मा का भी दिमाग खराब हो जाएगा जब उसके ही बगल में ऐसा काम होगा। और ये एक के घर में नहीं हो रहा है, बहुतों के घर में होता है। मैंने देखा है गांव में कुछ छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, उनको कुछ जो बदमाश लोग हैं, जो कामी पुरुष हैं, वो उनको पूछते हैं बच्चों को बुला के, टॉफ़ी देंगे उनको, फिर पूछेंगे अच्छा अच्छा इधर आओ इधर आओ, तो वो आ जाते हैं। फिर उनसे पूछते हैं अच्छा तेरे पापा क्या करते हैं बताओ रात को, और वो बच्चे बताते हैं, वो कहते हैं मम्मी ऐसा करती हैं, पापा ऐसा करते हैं। वो पूरा दृश्य आंखों से देख रहे हैं बच्चे, और वे बच्चे बड़े होकर के क्या सोचेंगे माता पिता के प्रति, और उस समय भी वो क्या भाव रहेंगे।
हमको तो बच्चों को इस भावना से दूर रखना चाहिए, भावना से भी, और आप उनको दृश्य दिखा रहे हैं। हमारी कामुकता इतनी बढ़ गई है कि हमारे अंदर नियंत्रण बचा ही नहीं है। बच्चे हमारे इतने बड़े हो गए हैं किंतु हमें सुधार नहीं हो रहा है बिल्कुल भी। गृहस्थ में रहना एक कला है। रामायण आप पढ़ेंगे तो आप उसमें पाएंगे कि कोप भवन नाम का एक अलग से भवन होता था। जब किसी को कोप होता था, क्रोध होता था, गुस्सा होता था, कोई तनाव में जाता था, तो वो उसमें जाकर के बैठ जाता था। जब वो कहीं नहीं मिलता था, घर में खोजने से, महल में खोजने थे, तो समझ जाते थे कि वो कोप भवन में है। तो गुस्सा भी करते थे तो बातचीत करते थे, तो वो एक अलग भवन था जिससे कि बच्चों पर गलत प्रभाव न पड़े। और हम उसी कमरे में वो सब कर रहे हैं। अब आप कहेंगे कि तो क्या करें? अब आजकल ये समस्या हो गई है कि किराए पर कमरा लेकर के रह रहे हैं, अब एक ही कमरा है उसमें सब बच्चे हैं, तो आप नियंत्रण रखिए ना, बच्चों का सत्यानाश करने पर क्यों तुले हुए हैं? ब्रह्मचर्य का पालन करिए। संतान पैदा कर दी आपने, यही गलती है, क्योंकि अज्ञानी लोग पैदा कर देंगे और फिर उनको ऐसे कुकृत्य दिखाएंगे तो बच्चों का भविष्य क्या होगा आप सोच सकते हैं। तो ब्रह्मचर्य का पालन तो आपसे होने से रहा, तो कम से कम कुछ ऐसा उपाय कर लीजिए कि बच्चे सोते रहें, तुम कहीं और मर जाओ भैया, कहीं बाथरूम में चले जाओ, नहीं टिका जा रहा है तो यही काम क्रीड़ा करनी है, यही जीवन का उद्देश्य है, तो करते रहो ना। आप नहीं रोक पा रहे हो तो अपने ही जीवन का सत्यानाश कर लो मिलके, लेकिन कम से कम बच्चों पर तो रहम करो, दया करो, कृपा करो भाई। तो आप उनको अच्छे संस्कार नहीं दे सकते तो उनको वासना की गंदी नाली में मत धकेलिए। अब आप कल्पना करिए कि जो व्यक्ति, लड़का हो या लड़की, वो बार बार देखेगा और रोज यही देखेगा और वो उसी भाव में जाएगा, तो क्या उसका पढ़ाई में मन लगेगा? तो वह कह रही है कि मैं तो पढ़ ही नहीं पाती हूँ, क्योंकि रात का जो दृश्य है वो मेरे सामने चलता रहता है आंखों के सामने, और वो आवाज़ें भी मुझे आती हैं जो बिस्तर पर आती हैं। अब ऐसे में बताइए कौन क्या पढ़ाई करेगा और उसका करियर क्या होगा, उसका भविष्य क्या होगा। जानबूझ करके अपने बच्चों का गला घोंट रहे हैं हम। और वो एक ही लड़की नहीं है, उसके तीन भाई और हैं, भाई बहन, वो भी देख रहे होंगे, लेकिन वो किसी को नहीं बता रहे होंगे, देखेंगे ही, क्योंकि ये भी देख रही हैं तो वो भी देख रहे होंगे। कितने लोगों का सत्यानाश हो रहा है। अब आप ये कोई बताएगा नहीं किसी को, लेकिन आप अपने व्यक्तिगत जीवन में देखिए, कहीं आप ऐसा तो नहीं कर रहे हैं। बच्चे आपको बताते नहीं हैं, लेकिन वो देख लेते हैं, सोते हैं, आंख बंद करते हैं, लेकिन उनको पता है आप क्या कर रहे हैं और उसमें कल्पना करते हैं वो। आप ना समझी से ही सही, न जानते हुए ही आप अपने बच्चे और बच्चियों के साथ बलात्कार कर रहे हैं। सोचिए कि बिस्तर पर ऐसा हो रहा है और आपके पुत्र या पुत्री जो जवान हैं या छोटे भी हैं, जिनके अंदर ऐसी भावना आने लगी है, तो वह क्या कल्पना करते होंगे वो सब देखते हुए। पॉर्न देख रहे हैं वो लाइव सीधे, समझिए। अब उनके अंदर क्या भावना आएगी पिता के प्रति या माता के प्रति, वह वही भावनाएं अपने अंदर लाएंगे। वे सोचेंगे मेरे साथ भी ऐसा हो रहा है, क्योंकि काम की भावना बहुत प्रबल हो जाती है, तो विवेक भी नहीं रहता कि माता है कि पिता है।
और वो वही कल्पना करने लगते हैं कि मेरे साथ भी यही पुरुष या स्त्री मेरे साथ कुछ कर रहा है। तो आप न चाहते हुए भी अपनी संतान के साथ रेप कर रहे हैं मानसिक रूप से। इस पर विचार करिए, अपने गृहस्थ जीवन को सफल बनाइए और अपना नहीं बना सकते तो बच्चों पर थोड़ी सी दया दृष्टि रखिए। कैसे भी करिए, अब वो आपकी व्यवस्था है कि आपको क्या करना है, नियंत्रण करना है या कोई स्थान देखना है, जो भी करना है। संतान उत्पत्ति हो गई उसके बाद में रुक जाओ भैया, थम जाओ। कुछ लोगों ने दाल रोटी बना ली है, रोज का काम कर लिया है। अब वे कह रहे हैं कि जब भी मैं उसे भूल पाती हूँ तब तक वो नया हो जाता है, या तो सप्ताह में या महीने भर में। तो ये देख देख करके दिमाग खराब हो रहा है। अब ये कितने लोगों के साथ हो रहा है कह नहीं सकते हैं, क्योंकि व्यवस्थाएं सबकी ऐसी ही हैं। किराए से कमरा लेकर के शहरों में रह रहे हैं, दूसरा कमरा ही नहीं है और बच्चे भी उसी में हैं और आपको पता है हमारी प्रवृत्ति क्या है, तो हम क्या कर रहे हैं। तो आप ऐसा मत सोचना कि आपके बच्चों को नहीं पता चल रहा है। तो कृपा करके बच्चों का जीवन नष्ट ना करें। आप समझ लीजिए जो समाधान हो सकता था, कैसे उससे बच सकते हैं, वो मैंने उनको व्यक्तिगत बताया, किंतु ये समस्या औरों के साथ ना हो, इसीलिए ये समस्या आप सबके साथ साझा की है, ताकि समस्या उत्पन्न होने से पहले ही जो मुझे सुन रहे हैं उनके घरों में ये समाधान हो जाए, यदि विचार करें तो। नहीं तो आपके बच्चे भी किसी और से ऐसे ही पूछेंगे और वो उसमें परेशान रहेंगे।